इस खात्र चोरा निपांद जुत्ती टूटली बाबूगी चार पांच सालो लिए इबात ना रेकाबूगी कि इन चोरे आकान भी लखा लो रहे ना तो पाच्छत पस्ताओगी अर ये बेटी तो बज़्याओंगी पर इन बेटान को कर बचाओगी परिंका जी सरकार कहते कि बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ, सरकार का सलोगन है ये, मगर मैं कहता हूं कि बेटा बचाओ, बेटी यां अपने आप बच जाएंगी, क्यों बच जाएंगी क्योंकि सरकार इसकी जड़मन नहीं जा रही, लड़के सन्षकारी होंगे, तो एक बेटी को अच्छा बाई मिलेगा, एक महिला को अच्छा पती मिलेगा, एक मा को अच्छा बेटा मिलेगा, क्योंकि लड़कियों की जिन्दगी बेटों से जुड़ी होती है जब लड़के संसकारी होंगे लड़की ब्याई जाओगी तो अंबीनियों के देंगे बाद पड़ा अच्छा दामाद मिला भाई लड़की की जिन्दगी संवर गी अगर जल बेटें संसकारी नहीं होंगे और बेटीन आप कितना पडालो आखर में मारा मूद याले खड़ागी भाई खाम खाई पड़ाई पड़ाई रढ़ गी माती में कोई काम नहीं आई लिवह बेटी की जंदगी की खराब होगी तो आज जरूत है बेटों का बचाने की और बेटों को किन किन चीज़ों से बचाने की जरूत है बेटे मैं पढ़ाई की बात करूँ बेटियां बेटों से आगे निकल रही है शिक्षा के चेतर में देख लो खेलों के चेतर में देख लो कि बेटें हैं हर चैतर में बेटियों से पिछड़ रहे हैं दूसरी चीज मैं तो आम समाज में बच्चे उक्चे का सिकार हो रहे हैं नशे का बीडी का शिगर्ट का इनके अधी ओर कि एए और उसने बाइसरा वलता ही है मतलब यह हमारे फुरूरू जोषे घलती है कि अजू हमने कर दिया है कि यह हमारे पुरूर्जों से घलती ही है कि धर श्राब की आदि पक्चे है आप शादी प्याम देखो डीजिया पर नाचेंगे, शराप पी के उर्दिंग मचाऊंगे, एक बियर की बोतल, दारों की बोतल लेंगे, खेता को शिडम जाए बिथेंगे, उड़ा जायके ने फिर सोसल मीडिया पर फोटो डालेंगे, देख जाट का टसन, देख खाती का ट पंड़त का टसन, मतलब यह चीज है, तो यह मैं कहता हूं कि बेटाओं को इन चीजों स्याज बचाने की जरूरत है, उसी संद्रब में मेरी कविता भी मैंने लिखी थी, जो इसलिए 26 जनुरी का हमने इस मुहिम के शरवात की थी, कि बेटा बचाओ, बेटिया अपने बच जाएंगी, तो मेरी ये कविता सोचल मेडिया पे अच्छी ट्रेंड में आई थी, तो बेटा बचाने को लेकर वही कविता में आज आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, कि इन छोर्य आकान भी लखा लू रहा है, ना तो पाच्छत पस्ता होगी, और ये बेटी तो बच जाओंगी, पर इन बेट्यान को लुकर बचाओंगी, पढ़ाई लिखाईगा बेरा ना, फ्यलमा के सारे नाम गिनादे से, तेड़ के उठते किताब की याद ने आंदी, चार बजे आरी माँग शडगा दे से, किताब को न यादा न दी, उसमें के गरेंगे, आरी माँग अग ने लिख रहे, चार बजे वका बर लेंगे, और फ्यर, सारा दन वका बचाओंगी, दुम्मे गिरेल बनादे से, कि पड़ाई लिखाई का बेराना फिल्मा के सारे नाम गिनादे से, तेड़ के उठने किताब की याद ने आंदी, चार बजे आरी माँग शडगा दे से, सारा दन वका बचाओंगी, दुम्मे गिरेल बनादे से, और दूदगी के स्वाद का चाई बेरानाओ, पर तमाखो का स्वाद बतादे से, एक जनातों न्यों बोलिया, खापी के मलना साड़त के लेके जाओगे, और ये बेट्टी तो बच जाओगी, पर इन बेट्यान को कर बचाओगी, इन छो राकान भी लखाले हो रहा है, ना तो पाच्छत पस्ता होगी, इस सर याना मसरब तक गणिया, दारूपा फलावन लागी, दारूपा इतना ट्रेंड हो रहा कुछ है ना, मितलब कोई छिदा परिवार, परिवार तो नहीं बच रहा, कोई आदमी बच रहा हो, इकका दूपका, ने तो मैक्सिमम आदमी लेके सोऊँए, को थोड़ी को ज्यादा को गाल में पढ़ा पावा है, पिछले दिनों पंजाब में एक मुवी बढ़ी थी, उड़ता पंजाब नशेगो लेकर, एरोन कोकिंग बड़ा नशा उड़े, वहाँ का जो जनरेशन थी ना, वो बिल्कुल बरबादी का गार पावगी, वहाँ का युवा, अगर दारूपर रोक्थाना लगी, पर जाने को है, इसर यानम सब ते गणिया दारूपा फिलावन लागी, दूदगी की जगए हर गरमत जगादरी की बोतल पावन लागी, गर ते गर की आदी ते गणिया कमाई तो ठिक अब जावन लागी, मर्द मानस पीए पढ़ा रहे गाड में, गर ने लुगाई चलावन लागी, समाज में काम बटे हुए है, बाद में ये काम करेगा, लीडी जें काम करेगी, आदमी के बारे मैं कम आदमी गहर जम्मेदार ज्यादा हो रहे आजकर, इस्त्री की पिक्षा, इस्त्री तो वहीं खड़ी है, तेकिन आदमी गहर जम्मेदार के वह शराब पीवा है, गाला में पढ़ा रहे है, फिर कि जब काशन बाशन सब केंपेकन के स्थिति में आओ है, फिर बुखे बालक बुखे मलने के नोब पता जाओ है, फिर लोगा यह नहीं सोचा ही, तो गाला में पिए पिए पिड़ा रहे है, रहबालकन को कर बुखी देखूंगी, फिर वह बच्चों का पेट पढ़ने के लिए बार निकलती घर से, फिर किया समाज उस पर उगल इठाओ है, बाहर जाओ है, या नियू जाओ है, जब गाल फिर को पकड़ने के लिए निबाने के लिए इस तरी घर से बार निकलती है, तो उसे अजार तानों का सामना करना पड़ता समाज का, यह विड़म बना की बात है, यह सच्चाई बात में कही रहा हूं, आपको एक आईना बता रहा हूं समाज का, की सर्यान मसब देगणी या दारूप मा फेलावन लागी, दूदगी की जगह हर गर में जगादरी की बोतल पावन लागी, गर की आदी देगणी कमाई तो ठिक अब जावन लागी, और मर्द मानस पीए पड़ारे गाल में करने लोगाई चलावन लागी, आची पड़ी ल तो ठकर की तकर का मेले निगा, च्योंकि आप देखले समाज में देखूं, अगर किसे का छोरी ब्याण की हो जाना, को तो बब्बु निको गावाई मेरी छोरी चोर अब जादे पांच साल हो गे देखे खंदन, को दो साल को वागा, छोरा निपांदा ठकर का, लड़की ग लड़कान भी लखा लिए रहना तो पास्यस बस्ता हो गे, दसमी बार में करके गाम मत पढ़ाई तो उठन लागी, कुछ लड़कियों को ये समस्या आ रही है, वो समाज के दरश्टी कौन के उपर, क्या बच जमाना निरा बार गालना का छोरी गा, गाम मत चा स्कूल रसम लड़कियों को सुरक्षी समाज सुरक्षी माहल की गारंटी देगा तो लड़की जाओंगी, अगर ये डर बीतर में हुनका बाई कि हमारे कुछ के दे, कुछ को कर दे, तो इसलिए किसी का बविश्या अगर हमारी वेज़े से खराब हो रहा है, हम उसके जम्मेदार है, त तो हमें उसको सुरक्षा की गारंटी देनी पड़ेगी, कि दस मी बार में करके गाम में पड़ाई तो उठन लागी, और बार गालन का टेम नी रह रहा, न्यू करके बेटी की पड़ाई तो उठन लागी, छोरी खातर छोरा निपंदा, जूती टूटली बाबुगी, पोई बात फिराएगी, कि कई के साल होगे छोरा टुंद अन्टकर का पंदा है नी, इसका सराबी पाव है, के नशेडी पाव है, के फिर पड़ा इमरेबर निपंदा, के विचारा उसके विचार निपंदा, ये छोरी खातर छोरा निपंदा, जूती टूटली बाबुगी, च्यार पांच साल हो लिए, इस बात ना ने रिकाबुगी, गाम गुआंड छोड़के न साधी होनी चाहिए, अजकल इस पर भी मैं बोलना चाहूंगा, कि अब गाम गाम में लड़के लड़की वाज के साधी कर ले हैं, जो की अनसेंटिफिक भी है, एवे ग्यानिक बात है, और गुआंड पर लेतनों का अडब गाम गुआंड की सा हैं, वो कोई वैसे नहीं थी बात, वो सैंटिफिक रिजन था, उसका रिजन ये था, कि जब हम जतने नजदी के रिस्तों में साधी करते हैं, वो इतनी DNA में खराबी आती है, जो जनेटिक बीमारी हो पीछा नी छोड़ दी, मेरे गाम में दो परिवार ऐसे हैं, दो चाहर परिवार जिन के मतलब रटकी प्मारी तो मर दे आ रहे हैं, हाँ, और जो जनेटिक बीमारी वो पीछा कब छोड़ते हैं, जब दूर के रिष्टों में साधी करते हैं, नी तो आपके अंदर कोई डीनों में खराबी आओगी, विकलांगत आओगी, मानसिक विकार आओगे और कोई नी को बीमारी आपका वो जनेटिक बीमारी जो आपके दादे के दिवाया आप में पाओगा, बाबू के बाबू मत उच्छो रगाओगी, जब तब दूर के रिष्टाम साधी नहीं करोगे, तो उसका रिजन यह था कि गाम को अड़ने छोड़ो, गोतने छोड़ के छोड़ी खातर छोड़ी पंदा जूती टूटली बाबू की, चार-पांच साल हो लिए बात नरे रिकाबू की, गाम को अड़ छोड़के न साधी होनी चाहिए, और खुद की मर्जीबना कोई आथनी लगा सकता, छोड़ी आनी तनी आजादी होनी चाहिए, एक लड़क जब रात को निकलता तो उसे कोई बैने होता, क्योंकि कोई लड़की मुझे छेड़ सकती है, क्योंकि लड़कियों ने इस बैसे लड़कों को आजाद कर रखा है, कि हम तो में छेड़ेंगा नहीं, इसलिए हमें यही शुरुक्षा की गारंटी लड़कियों को भी देने क जरूत है, इस बैस से मुक्त करने की लड़कियों को भी जरूत है, आज समाज में, जब तक लड़की खुद नहीं चाहती कि कोई मुझे, कि आप मुझे छेड़ सकते हो, खुद की मर्जी बना, तब तक उसको कोई नहीं छेड़ सकता, इस बात कि हमें गारंटी देनी पड आते हैं, कि इतनी आजादी इन्चोर यान दे पाओगे, मेरा स्वाल से इन्चोर यान दे पाओगे, और यह बेटी तो बज़ जाओगी, पर इन बेटाया न को कर बचाओगे, और इन्चोर यां कान भी लखाय लो रहे, ना तो पाच्छत पस्ता होगे. मतलब बेटी अगर 11 बारा बज़े आओए है, कोई कौम है या फिर पड़ाई पर है, तो उस पर तो हम पूछ लेंगे, इपती कड़ा है, लेकिन बेटा चाहिए कितने बज़े आओगे? देखे, जो बेटी आँ ना, वो अपनी क्या के बंदन का भी सदुपयो कर दी है, मतलब कि समाज में लड़कियों पर बेटी याँ ज़्यादा बंदन है, हमारी जो विवस्ता है, वो भी बेटी याँ पाबंद रखने रखती है, उन पे नियम ज़्यादा है, बेटीआ फि हर चीज में पिछड़ रहे हैं तो इसलिए सुन तुलन हो रहा है समाज में तो इसी के उपर मेरी ये कविता थी कि आज जुरूत है बेटों का बचाने की क्योंकि जब आपके पेटेस्स कारी होंगे गुणवान होंगे तो जब उनका कोई छोरी ब्याई आवगी तो उनकी जिंद्गी अपने आप बच्जी आवगी नसे सदूर होंगे सराब से दूर ह होंगे शिक्षा में अवल होंगे और उनमें गुणकारी होंगे गुणवान होंगे तो उसके बिल्णा बंद आगे तब अपने उसकी जूंद्गी संवर जागी अपना बज्या होगी उसका जरूत नहीं है तो जड़ में बेटियों की जड़ में बेटे बैठे हैं माडा मिल जा कोई तो माब आपने फिर चिंता हुजे अब आपने अच्छी बात या दिला दी कि नूकर ने बेटी बोज है बेटी बोज होंदी को नी समाज की विवस्था ने बेटी को जबरस्ती बोज बना रख यह पहली बात तो कि है लड़की गराव है देज ले के आओंगे क्यों आओंगे बाई एक तो बेटी दे देगलन 20-25 साल पाड़को उसके दे दी वो के कम है फिर सारी उमर का ठेका उनने का कि तारह गरा सारा समाना होगा सारी रस्त्रम को तलई बहुतली सारी शीद्दे तारह आओंगे अगले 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 देने का यूरिवा पर देखे दिया देखे बटी वा जिन्दा ना लेने खातर लेट दस रपे देदेगे लेकि दस भी ज्यादा वायका दोस्ते वे यह एक बटेव का इंगे बटेव का कितना तेल लाग गया कितने के फल फूट लिया है सारा श्याब किता बलागन जन्द्द बटेवने दे देंगे मतलब क्या कि जो व्यवार था ना वो व्यवापार बनता जा रहा है छोटी चीजें एक दन बड़ी नाशूर बन जाती है अगर जानने दिया जाओ तो तो तेल का खर्चा कितना रहा है गाड़्यान कितने लिया होंगे कितने यू फरूट ले गया रहा है फिर अपने परिवार रहा है उसका परिवार रहा है अपने परिवार को लेना गलाव है राम उसने खर्चा परने सब को द्या हां तो बेटी को अमने जवर्श्ति बोढ़ बना दिया इंवे इतना खर्चा जब दिखरने से बाबुने की तना खर्चा सारी उमर देना देज देना फिर एक एक चीज सारे सीद बेटी की तरफ शियाओंगे तो फिर बेटी अपना बोज लागन लाग जा है इन शीयाजाद क कुछ बना दिया तो फिर उंट और नाया चोर या कि दो तब लाओज बना दिया बेटीक तमस्टमारी विवस्थानी आ 근데 यह वाधा जाना सकता है यह कि बेटी की गारा तो यह विवस्था को बदलने की जुरूद थर दो नहीं बेटीओं विवज बना गया है समाजने तो बेटे को बचा लो बात से अगर बेटा समझदार होगा गुणी होगा और किसे चीज का बैल नहीं होगा तो उस माबाप पर बेटी भी बोज नहीं रहेगी क्योंकि जब इस प्रकारते जो सब सोच चलना आग जाएंगे तो वह माबाप भी मतरों बेटी ने पैदा करती ह है अगरने कमा में लगा की सामिल लगा अगर अच्छा परिवार है अच्छा लड़का में लगा तो वह भी सारी चींताता है मुक्त हो जाएंगे तो पूरी की पूरी क्वीता भी आपने सुनी है और आज के टेम अगर बात कर रहा तो बेटी को नहीं बेटे को बचा लो त करें?